Hello everyone, welcome to our new video. तो फ्रेंड्स चलिए आज की इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। जो हमारी ये सीरीज़ है फ्रेंड्स, ये आपकी आने वाली जो एग्ज़ाम्स है, जैसे आपका यूपी पुलिस का हो गया और अदर जितने भी एग्ज़ाम्स हैं उनके लिए आपकी जो ये वीडियो है बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है। तो चलिए एक एक करके सारे क्वेश्चंस को देखते हैं। यहाँ पर जो है हम फ्रेंड्स टॉप ट्वेंटी क्वेश्चंस को कवर करेंगे। बीस क्वेश्चंस हैं और बीस के बीस जो हैं वो आपके लिए एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। तो चलिए देखते हैं। तो यह फर्स्ट क्वेश्चन है, अंडमान निकोबार द्वीप समूह कहाँ स्थित है? अगर आपसे पूछा जाए अंडमान निकोबार द्वीप समूह आपका कहाँ पर है, सबसे पहली बात तो आपको जितने भी आपके भारत के द्वीप हैं आपको सब पता होने चाहिए और वो <clears throat> किस समूह पर स्थित है ये भी आपको पता होना चाहिए और उसकी सबसे ऊंची चोटी कौन सी आपको ये भी पता होना चाहिए। तो चलिए, तो आपसे पूछा गया अंडमान निकोबार द्वीप समूह, तो आपका कहाँ पर है? बंगाल की खाड़ी यानी बे ऑफ बंगाल में स्थित है। देखिए यहाँ पर ये भारत का नक्शा है, ये भारत का दक्षिणी भाग है यानी कि नीचे वाला भाग। यहाँ पर है आपका क्या, बे ऑफ बंगाल, जिसे हम क्या कहते हैं, बंगाल की खाड़ी कहते हैं। वहीं पर आपका क्या है, अंडमान निकोबार द्वीप समूह क्या है, स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अंडमान निकोबार द्वीप समूह की सबसे ऊंची चोटी, ये काफ़ी बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा चुका है। अगर आपने वीडियो मेरी नहीं देखी तो आप जा कर के प्लेलिस्ट से देख सकते हैं, पर्वत और उनकी चोटियाँ, मैंने जो है वीडियो आपकी बना रखी है, वहाँ से आप देख सकते हैं। तो अंडमान निकोबार की द्वीप समूह की सबसे ऊंची चोटी क्या है, सैडल पीक। ये क्वेश्चन कई बार पूछा जा चुका है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अरब सागर में स्थित भारतीय द्वीपों की मुख्य विशेषता क्या है? तो आप सभी जानते हैं हमारे भारत में जितने भी जो द्वीप हैं वो सब किससे बने हैं, प्रवाल, क्या प्रवाल द्वीप हैं, ठीक है, यानी कि प्रवाल द्वीपों से क्या हुआ है, उनका उद्गम हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अरावली पर्वत, जिसे हम को प्रवाल द्वीप, जो इंग्लिश वाले जिन्हें नहीं समझ में आया देखिएगा, जिन्हें हम कोरल रीफ भी कहते हैं, ठीक, उनसे क्या हुआ है, निर्माण हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन, <clears throat> Aravalli पर्वत श्रेणी का सर्वोच्च शिखर क्या कहलाता है? अरावली पर्वत श्रेणी जो है आपकी सबसे ऊंचा शिखर आपका क्या है, गुरु शिखर। अगर आपने वीडियो नहीं देखी फ्रेंड्स तो आप प्लीज़ वीडियो को एक बार देख सकते हैं, बहुत अच्छे से वहाँ पर मैंने आपको एक एक डिटेल में पढ़ा रखा है पर्वत और उनकी सबसे ऊंची चोटियाँ। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आदम का पुल किन दो इन दो देशों के मध्य में स्थित है? तो भारत और श्रीलंका के मध्य में स्थित है। आवो जनजाति क्वेश्चन बहुत बार पूछा जा चुका है। आवो जनजाति आपकी किस राज्य से संबंधित है? आपकी असम राज्य से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, इंदिरा गांधी राष्ट्रीय उद्यान अकेडमी कहाँ है? कहाँ पर है आपकी इंदिरा गांधी राष्ट्रीय उद्यान अकेडमी? आपकी उत्तर प्रदेश में। कहाँ पर आपकी? फुर्सतगंज में। नेक्स्ट देखिएगा, ईश्वर का निवास स्थान किस नगर को कहा जाता है? तो आपका प्रयाग को कहा जाता है। मैंने कोई वीडियो और एक बना रखी है फ्रेंड्स, जितने भी आपके प्रमुख नगर हैं उन पर वीडियो बना रखी है, तो वो देख सकते हैं।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, आइए। कर्क रेखा, कर्क रेखा आपकी किन राज्यों से होकर गुजरती है? तो ये हमें लगता है ऑलमोस्ट काफ़ी बच्चों को पता होगा, जिन्हें नहीं पता है वो एक बार देख लें कि आपकी कर्क रेखा जो है वो आठ राज्यों से होकर गुजरती है। देखिएगा ये आपका गुजरात है, ये आपका ऐसे गुजरती है फ्रेंड्स ये, ठीक है। तो ये आपके कितने टोटल आठ राज्यों से होकर गुजरती है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, जिसके ऑप्शन देखिए, आंसर देखिए, राजस्थान, गुजरात, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा और मिजोरम। तो इसकी ट्रिक है, ट्रिक क्या है फ्रेंड्स? ट्रिक है मित्र पर गमछा झार, इसकी ट्रिक है, तो आप इससे भी सारे राज्यों को याद कर सकते हैं। Next question is cardamom. Cardamom और इलायची की पहाड़ियाँ आपकी कहाँ पर स्थित हैं? जो मैंने वीडियो बनाई है फ्रेंड्स उसमें जो है आ, सारे मैंने डिटेल में पढ़ा रखा है आपको कि कौन-कौन से पर्वत शिखर किस-किस राज्यों से होकर गुजर रहे हैं और वहाँ पर अलग-अलग पहाड़ी कौन-कौन सी और उनके शिखर कौन-कौन से। तो देखिए यहाँ पे कार्डेमम या इलायची जिसे हम बोलते हैं कि पहाड़ी आपकी कहाँ पर है, तो वो आपकी कहाँ पर पाई जाती है? केरल में पाई जाती हैं। देखिए कावेरी जल विवाद, ये क्वेश्चन काफ़ी बार एग्जाम में पूछा गया है कि कावेरी जल विवाद तो किन राज्यों के बीच में चल रहा है, तो आपका किसके बीच में है? कर्नाटक और तमिलनाडु के बीच में है। क्यों? क्योंकि कावेरी नदी जो आपके दक्षिण में बहती है, ठीक है, तो वो इन्हीं राज्यों से होकर गुजरती है और इन्हीं पर क्या चल रहा है, इसका विवाद चल रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस देश के साथ न्यूमूर द्वीप के कारण भारत का विवाद है? कौन सा द्वीप आपका? न्यूमूर द्वीप, तो बांग्लादेश के साथ है। किसके साथ है? बांग्लादेश के साथ है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, किस नदी को बिहार का शोक कहा जाता है? तो ये सभी को पता है कि कोसी नदी को आपका बिहार का शोक कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस बंदरगाह को भारत का प्रवेश द्वार कहा जाता है? किसको कहा जाता है आपका? मुंबई को। क्यों कहा जाता है? ध्यान से सुनिएगा, मैंने एक बंदरगाह की वीडियो बनाई है जहां पर मेजर पोर्ट्स सारे भारत के कवर किए हैं। सबसे पहला और सबसे पुराना जो है आपका मुंबई पोर्ट ही था, अब उसका नाम बदलकर जवाहरलाल पोर्ट भी कर दिया गया है, वो भी मैंने वहाँ पर बता रखा है। तो मुंबई पोर्ट जैसे आपका जितने भी इंपोर्ट एक्सपोर्ट के काम होते हैं, आवागमन होता है, वो सारा पोर्ट्स के माध्यम, यानी कि जिसे हम हिंदी में बंदरगाह भी कहते हैं, ठीक है। तो ये आपका सबसे बड़ा कौन सा है? आपका मुंबई पोर्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस राज्य की समुद्र तटरेखा सबसे लंबी है? तो ये आपको पता होना चाहिए, सबसे ज़्यादा किसकी आपकी? गुजरात की है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस राज्य की समुद्र तटरेखा सबसे लंबी है? तो गुजरात की मैंने बताया। किस स्थान पर 1911 ईस्वी में विश्व की प्रथम हवाई डाक सेवा प्रारंभ की गई थी? ठीक है, किस स्थान पर 1911 में विश्व की प्रथम हवाई डाक सेवा प्रारंभ की गई थी? इलाहाबाद और नानी के मध्य में की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, कोंकण रेल मार्ग किस पर्वत श्रृंखला से होकर गुजरता है? कोंकण तट, पश्चिम घाट, जिसे हम बोलते हैं क्या आपका पश्चिमी घाट और पूर्वी घाट भी कहते हैं। तो कोंकण रेल मार्ग जो है आपका कोंकण रेलवे पश्चिमी घाट से होकर गुजरता है। कोया जनजाति, कोया जनजाति आपकी कहाँ पर है? आंध्र प्रदेश की है।
कोलकाता और मुंबई को कौन सा दर्रा जोड़ता है? ये काफ़ी बार एग्जाम में पूछा गया है, कौन कौन से दर्रे आपके किस किस उसको जोड़ते हैं, तो आपका भोरघाट दर्रा जोड़ता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सा बंदरगाह भारतीय सामुद्रिक व्यापार का पूर्वी द्वार कहा जाता है? <clears throat> देखिए फ्रेंड्स, पूर्वी, यहाँ पर पूर्वी द्वार पूछा गया है, तो आपका कोलकाता का जो सबसे पहला जो था आपका फ्रेंड्स कोलकाता ही था, बाद में उसको हल्दिया जो है अलग कर दिया गया। कोलकाता और हल्दिया दोनों अलग अलग पोर्ट हैं। अब पहले आपका कोलकाता पोर्ट ही पूर्वी घाट का मेन क्या था, व्यापार करने के लिए जो मेन क्या था, बंदरगाह था। अब हल्दिया पोर्ट भी एक बना दिया गया है। तो फ्रेंड्स अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और नए हैं तो सब्सक्राइब करिएगा। हम मिलते हैं आपसे नेक्स्ट टॉपिक में नेक्स्ट वीडियो के साथ। तब तक के लिए thank you.